मैडम ये देखिए प्रीमियम क्वालिटी का टेम्पर्ड ग्लास है, सिर्फ पाँच सौ, मात्र पाँच सौ रुपये में। अच्छा मैडम आपके लिए सिर्फ चार सौ रुपये में। अच्छा चलो मैडम ना आपकी ना मेरी, सिर्फ तीन सौ रुपये में आप इसको अभी डन करके ले जाइए बस। अरे मैडम दो सौ, दो सौ मैम बोनी का टाइम है, दो सौ रुपये तो दे मैम, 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 अरे अरे यार ये भी कस्टमर गया, पता नहीं क्या होगा, कैसे सेल होगी, कैसे मैं ऑफलाइन business चलाऊंगा अपना। हेलो ब्रदर कैसा है? हाय यार बस बढ़िया यार। भाई तो ऑफलाइन के साथ साथ ऑनलाइन सेलिंग क्यों नहीं करता है? अरे ऑनलाइन वॉनलाइन का तो पूछ ही मत यार, ऑनलाइन का तो जीएसटी के चक्कर ही समझ नहीं आता, पता नहीं कौन कहाँ से जीएसटी लेता है देता है, मार्केट प्लेस समझ नहीं आता कहाँ जीएसटी दब जाता है, पता चले लॉस हो जाए। मेरे को तो डर लगता है भाई ऑनलाइन से, मैं तो नहीं बेचता ऑनलाइन। अरे बस इतनी सी बात, चल मैं समझाता हूँ तुझे सारा जीएसटी का सिस्टम क्या होता है ऑनलाइन में। अच्छा चल समझा, हम भी देखते क्या समझाता है तू। चल पहले सामने बैठ जा फिर मैं तुझे समझाता हूँ। एंड भाई पूरा लेक्चर एंड तक सुनियो तभी जाके तुझे समझ आएगा कि क्या है जीएसटी का चक्कर, क्या होता है ऑनलाइन सेलिंग में। तो चल स्टार्ट करते हैं, समझते हैं जीएसटी को। तो ये है सप्लायर, ये कस्टमर, ये सेलर जो ऑनलाइन सेलर है जैसे कि तू, और मार्केट प्लेस। तो अभी होता क्या है कि मान लो तूने एक प्रोडक्ट खरीदा तीन सौ रुपये का, थोड़ी राइटिंग गंदी है इग्नोर मारी वहाँ, तीन सौ रुपये का, एंड उस पर तूने क्या किया कि एटीन परसेंट तूने जीएसटी भी दे दिया, जो कि हो जाता है हमारा फिफ्टी फोर रुपीज़। तो ये टोटल हो गया हमारा थ्री फिफ्टी फोर। तो ये जो तुझे सामान पड़ा है ये तुझे पड़ा है जीएसटी समेत थ्री फिफ्टी फोर का, तो तूने इसका इनवॉइस ले लिया, परचेज इनवॉइस, राइट। तो ये जो थ्री फिफ्टी फोर का तूने प्रोडक्ट खरीदा है, तो मान लेते हैं तूने ये डाला हुआ है ग्यारह सौ अस्सी रुपये का, मान के चलते हैं कि इसने तूने सेलिंग प्राइस डाला एक हज़ार प्लस एक सौ अस्सी रुपये इस पर लगा जीएसटी, जो कि होता है अठारह परसेंट, है ना। और ये टोटल तूने डाला हुआ है मार्केट प्लेस पे ग्यारह सौ अस्सी का, कि तुझे ग्यारह सौ अस्सी में सेल करना है। तो ये अमाउंट जो होगा ये कस्टमर पे करेगा। अगर तूने ग्यारह सौ अस्सी डाला है तो इंक्लूसिव हो जाएगा, तो वो एक सौ अस्सी निकल आएगा उसमें से। तो ये ग्यारह सौ अस्सी रुपये जो है वो कस्टमर पे कर रहा है मार्केट प्लेस को तेरा सामान खरीदने के लिए। अब अगर तू अपनी दुकान पे सेल कर रहा होता तो तू डायरेक्टली लेता अपने गले में ग्यारह सौ अस्सी रुपये एंड एक सौ अस्सी रुपये तू टैक्स पे कर देता, एंड उसमें ये वाला टैक्स इनपुट टैक्स क्रेडिट में तुझे मिल जाता। अब ऑनलाइन में जो ये आ जाती है मार्केट प्लेस आ जाती है, तो ये ले जाती है अपना commission, shipping charges, fulfilment fees और तेरी कई सारी फीस ले जाती है। तो उसका समझते हैं कि उसका क्या चक्कर होता है, उस पर जीएसटी का क्या चक्कर होता है। तो मान लो कि इसने जो है मार्केट प्लेस ने दो सौ रुपये करीब चार्जेस ले लिए, जिसमें सारे इंक्लूडेड थे, fulfilment fees, collection fees, fix fee और जो भी शिपिंग लॉजिस्टिक फीस जो भी थी सारी हो गई दो सौ रुपये। अब ये क्या करेंगे, ये भी एक तरीके से सर्विसेज दे रहे हैं तुम्हें, तो अठारह परसेंट जी एस टी ये उस पर चार्ज करेंगे। तो इस पर अठारह परसेंट जी एस टी ये लगा के देंगे, जितना तुमसे चार्ज करेंगे ये करेंगे छत्तीस रुपये और ऊपर हो गया तो दो सौ छत्तीस, दो सौ छत्तीस रुपये हो गया हमारा टोटल जो हमने पे किया। अब दो सौ छत्तीस के बाद जो सेलर है तो seller को जो मिलेगा वो मिलेगा ये ग्यारह सौ अस्सी रुपये जो कस्टमर ने पे किए हैं, इसमें से ये वाली फ़ीस जो है वो माइनस हो जाएगी। ये वाली फ़ीस जो तुमने मार्केट प्लेसेस ने तुम्हें सर्विसेज दी है, जो भी अपनी कमीशन और ये सारी चीज़ें सर्विसेज दी है, तो ये जब लेस करेंगे तो ये मार्केट प्लेस जो है ये वाला वाला अमाउंट डिडक्ट करके तुम्हें देगी नाइन फोर्टी फोर रुपीज़। तो नाइन फोर्टी फोर मैं दोबारा बता देता हूँ, ये जो ग्यारह सौ अस्सी रुपये जो कस्टमर ने दी है मार्केट प्लेस को, तो ग्यारह सौ अस्सी में से ही अपने जितने भी चार्जेस होंगे, शिपिंग, लॉजिस्टिक, ये वो, मतलब जितने भी चार्जेस हैं मार्केट प्लेस के, तो वो सारे डिडक्ट करने के बाद जो तुम्हें फाइनल अमाउंट बनेगा वो दे देगी नाइन फोर्टी फोर। अब नाइन फोर्टी फोर पे तुम देखोगे कि तुम्हें तो देने हैं एक सौ अस्सी रुपये जीएसटी। सीधी सी बात यह है कि तुम्हारा जो सेल अमाउंट था वो हज़ार रुपये था और तुमने दिखाया हुआ था कस्टमर को कि ग्यारह सौ अस्सी में मैं सेल करता हूँ एंड ग्यारह सौ में इसमें आपको लगा वन एट्टी रुपीज़ दिया, ठीक है ना, वन एट्टी टैक्स दिया है, तो तुझे भाई वन एट्टी रुपीज़ टैक्स तो देना पड़ेगा, सीधी सी बात है, इसमें वन एट्टी टैक्स तुझे देना पड़ेगा क्योंकि तूने कस्टमर से लिया है अठारह परसेंट वन एट्टी रुपीज़, तो तुझे वन एट्टी रुपीज़ देना भी पड़ेगा गवर्नमेंट को जब तू जीएसटी रिटर्न फाइल करेगा। अरे ये क्या आ गया, अरे ये तो मेरी Instagram की आईडी है, Instagram पे यार अभी तक फॉलो नहीं किया तो कर लो यार, सबसे ज़्यादा एक्टिव मैं वहीं पर रहता हूँ। तो Instagram पे फटाफट से ये आईडी है, डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी आपको, जल्दी से जाके वहाँ पर फॉलो बटन दबा देना क्योंकि मैं बहुत सारी guidance tutorials लाता रहता हूँ Instagram पे भी अलग से, तो वो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगी। तो भाई हम कहाँ पर थे, यहाँ थे हम। नाइन फोर्टी फोर रुपीज़ ये मार्केट प्लेस तुझे दे देगी इतना अमाउंट, एंड इसके बाद जो वन एट्टी रुपीज़ जीएसटी जो कस्टमर ने दिया था ये तुझे गवर्नमेंट को देना पड़ेगा। अब तू कहेगा कि यार ये थर्टी सिक्स रुपीज़ जो मैंने मार्केट प्लेस को जीएसटी दे चुका हूँ और ये फिफ्टी फोर रुपीज़ जो मैं जिससे मैंने माल ख़रीदा है, अपना गुड्स अपने प्रोडक्ट्स ख़रीदे हैं, उसको मैं दे चुका हूँ फिफ्टी फोर रुपीज़, तो मैं वन एट्टी रुपीज़ क्यों दूँ? तो बात ये आती है कि वन एट्टी में से आपको ये thirty six, thirty six rupees ये वाले जो आपने सर्विसेज लिए हैं और ये जो प्रोडक्ट लिया तब आपने ये जीएसटी दिया था फिफ्टी फोर, ये आप ऑलरेडी जीएसटी पे कर चुके हो उसमें से। तो आपको करना ये है कि इसका टोटल बनेगा करीब नाइन्टी रुपीज़। तो नाइन्टी रुपीज़ अगर आप इसमें से लेस कर देंगे तो आपका बचेगा नाइन्टी रुपीज़। तो ये आपका फाइनल होगा जो आपको पे करना होगा एज अ जीएसटी। बट वहाँ पर आपको सेल दिखानी होगी जीएसटी रिटर्न फाइल करते वक्त कि आपकी एक हज़ार अस्सी रुपये की सेल हुई है एंड आपका वन एट्टी जीएसटी पेबल है। आप वन एट्टी जीएसटी पेबल दोगे एंड मतलब पे करोगे एंड ये जो थर्टी सिक्स रुपीज़ और फिफ्टी फोर रुपीज़ है ये सप्लायर और मार्केट प्लेस जो है ये आपके नाम पे ऑलरेडी चढ़ा चुके होंगे, तो आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट के नाम पे आपको जीएसटी पोर्टल पे दिख जाएगा कि नाइन्टी रुपीज़ आपका बैलेंस पड़ा हुआ है। तो भाई जो फाइनल अमाउंट देना होगा वो होगा ninety rupees, ninety rupees final amount देना होगा।
आगे समझ? चलो मुझे अपनी ऑडियंस से पूछने था। तो गाइज़ आप बताओ आपको समझ आया या नहीं आया ये टैक्स का सिस्टम सारा? मैंने बहुत ही इजीली मैंने एक्सप्लेन किया है वाइट बोर्ड पर समझा के कि कैसे GST कंप्यूट होता है, कैसे इसको कैलकुलेट करते हैं GST को, जो आपको फाइनल अमाउंट देना होता है GST का, वो कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो, तो इस वीडियो के एफर्ट्स अगर आपको अच्छे लगे हैं ये वीडियो की जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको बहुत ही इन्फॉर्मेटिव लगी है, तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, मुझे दिल से खुशी होगी इस चीज़ की। एंड अगर फिर भी आपको कोई डाउट होता है तो आप मुझे नीचे कमेंट डाउन कर सकते हैं एंड Instagram पे मैसेज भी कर सकते हैं डायरेक्टली, तो मैं आपके क्वेश्चंस को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूँगा। एंड हाँ, याद रखना, फॉलो करना मत भूलना Instagram पे। एंड एक छोटी सी बात और बोलनी थी, अगर आप ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं ई कॉमर्स सेलिंग से रिलेटेड, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। एंड मैंने प्लेलिस्ट ऑलरेडी काफ़ी सारी बना रखी है अपने चैनल, मेरे चैनल पे आप जाएंगे तो आपको दिख जाएगी कि आपको कौन सी मार्केट प्लेस से रिलेटेड कौन सी प्लेलिस्ट देखनी चाहिए, तो वहाँ पर सब कुछ लिखा हुआ है, उनके उनमें बहुत सारी वीडियोज़ है ऑलरेडी, तो आप वहाँ जाके देखिए एंड अपनी इन्फॉर्मेशन बढ़ाइए एंड ऑनलाइन सेलिंग में आप मास्टरी कीजिए। तो इसी के साथ इस वीडियो को ख़त्म करते हैं एंड मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में। Till then take care and good bye.